नॉर्मल कोई भी आप प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उसके साथ आपको इस तरीके से यूजर मैनुअल या फिर Warranty card मिलता है और आपके प्रोडक्ट की जो Warranty है वो इस एक पेपर के ऊपर डिपेंड करती है। वो दो साल तीन साल जितनी भी Warranty है तब तक आपको ये पेपर अपने पास रखना पड़ेगा। अगर ये खो जाता है तो आपको Warranty क्लेम करने में दिक्कत आती है। और ये जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी पुरानी प्रॉब्लम है, हर प्रोडक्ट के साथ चलती आ रही है और किसी भी कंपनी ने इसका कोई सॉल्यूशन नहीं निकाला है। लेकिन su-vastika ने इसका एक सॉल्यूशन निकाला है और इसका सॉल्यूशन है Digital warranty. यहाँ पर जो आप देख रहे हैं मेरे पीछे su-vastika का एक inverter रखा हुआ है और इस inverter के पीछे यूएसबी पोर्ट लगा हुआ है। तो su-vastika के जितने भी इन्वर्टर्स होते हैं, चाहे कोई छोटा inverter है या बड़ा inverter है, उसके पीछे आपको एक यूएसबी पोर्ट देखने को मिलेगा जो कि उसके अंदर जो कार्ड होता है उसके साथ पूरा सिस्टमेटिकली कनेक्टेड होता है। आपके पास एक डोंगल होना चाहिए, ब्लूटूथ या वाईफाई डोंगल। जैसे ये आप मेरे हाथ में देख रहे हो, ये su-vastika का डोंगल है जो कि इस inverter के साथ कनेक्ट होता है। तो एक बार ये प्रोडक्ट आपने कस्टमर को दे दिया, उसके बाद ये डोंगल आपको inverter के बैक साइड में कनेक्ट करना है। इसको कनेक्ट करते ही आपका inverter बन जाएगा एक Smart inverter और उसके बाद आप अपने inverter की पूरी परफॉर्मेंस इंक्लूडिंग Warranty भी अपने फोन या लैपटॉप में देख सकते हैं। डोंगल कनेक्ट करने के बाद सबसे पहले आपको अपने फोन में प्ले स्टोर पर जाना है और वहां से आपको su-vastika ESS application install करनी है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगी और एप्पल के ऐप स्टोर पर भी अवेलेबल है। ये तो su-vastika की एक एप्लीकेशन है। su-vastika के पास अपने हर प्रोडक्ट रेंज के लिए ऐसी मल्टीपल एप्लीकेशंस है। स्क्रीन पर आपको ये सारी एप्लीकेशंस दिख रही हैं। प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर ये सारी एप्लीकेशंस अवेलेबल है। आप su-vastika का जो प्रोडक्ट खरीदते हैं वो एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करनी है। एक बार एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप उसको ओपन करेंगे तो वहां पर कुछ बेसिक सेटिंग्स हैं जो आपको करनी पड़ेंगी। जैसे ये जीपीएस इनेबल करने के लिए हमें बोल रहा है ताकि इसको पता रहे कि हम उस डिवाइस के आसपास हैं। उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आप देख सकते हैं, ब्लूटूथ और वाईफाई। तो इस सिस्टम को मैं अपने स्मार्टफोन या लैपटॉप से ब्लूटूथ या वाईफाई दोनों ही तरीके से कनेक्ट कर सकता हूं। फिलहाल मैं ब्लूटूथ का ऑप्शन यहां पर सेलेक्ट कर लेता हूं और जैसे ही मैं यहां पर स्कैन पर क्लिक करता हूं तो यहां पर स्कैन करने के बाद इसने मुझे दिखाया है कि दो डिवाइस नियर बाई अवेलेबल हैं। क्योंकि मैं यहां पर आर एन डी लैब में हूं तो मल्टीपल डिवाइसेस यहां पर कनेक्टेड हैं। ये वाला जो सिस्टम मेरे पीछे है ये ऊपर वाला है यहाँ पर, तो इसको जैसे ही मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कनेक्टिंग टू su-vastika ESS लिखा आ गया ऐप के अंदर। उसके बाद कंटिन्यू पर मुझे क्लिक करना है और विद इन सेकेंड्स मैं इस सिस्टम के साथ कनेक्टेड हो गया हूं। यहां पर अब इस पूरे सिस्टम की परफॉर्मेंस मुझे अच्छे से दिख रही है। इसमें सबसे ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहां पर M thirty six, D twenty nine और उसके बाद ट्वेंटी थ्री थर्टी सिक्स लिखा हुआ है। तो ये Warranty पीरियड है जो यहाँ पर पूरा मेंशन्ड है। एम थर्टी सिक्स का मतलब है कि इस प्रोडक्ट की अभी थर्टी सिक्स मंथ्स की Warranty पेंडिंग है, उसके ऊपर ट्वेंटी नाइन डेज और लास्ट में तेईस घंटे और पैंतीस मिनट की Warranty इसमें अभी पेंडिंग है। और ये जो Warranty है ये रिवर्स में चल रही है, मतलब जैसे जैसे ये प्रोडक्ट आप यूज करते रहेंगे तो ये Warranty कम होती चली जाएगी। अभी यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं तेईस घंटे पैंतीस मिनट दिखा रहा है, थोड़ी देर में ये चौंतीस मिनट हो जाएगा। उसके बाद धीरे धीरे 36 मंथ्स की Warranty दिखा रहा है, तो कुल मिला के तीन साल की Warranty इस प्रोडक्ट पे अगर आपको मिल रही है तो तीन साल के बाद ये पूरा जीरो हो जाएगा। इसमें सबसे बेस्ट बात ये हो जाती है कि नॉर्मल जो पेपर वाली Warranty होती है ये इस पेपर के ऊपर डिपेंडेंट है। उस प्रोडक्ट पर आपको दो साल तीन साल की जितनी भी Warranty मिल रही है उतने टाइम के बाद उस प्रोडक्ट की Warranty खत्म हो जाती है। लेकिन क्योंकि यहां पर हम Digital warranty की बात कर रहे हैं तो जब तक ये प्रोडक्ट चलता रहेगा तब तक इसकी Warranty चलती रहेगी। अगर आपने प्रोडक्ट को बंद करके रख दिया दो महीने, तीन महीने, छह महीने, जब तक आप इसको यूज नहीं कर रहे तो इसकी Warranty पॉज हो जाएगी। जितने महीने तक आप इसको यूज नहीं कर रहे, जितने टाइम तक आप इसको यूज नहीं कर रहे, तब तक इसकी Warranty पॉज रहेगी। उसके बाद जैसे ही आप इसको दोबारा लगाएंगे तो इसकी Warranty उसके बाद से शुरू हो जाएगी। ये तो थी फोन की बात, और इसी तरीके से आप ये सेम Warranty अपने लैपटॉप या जो भी डिवाइस कनेक्टेड है उसमें भी देख सकते हैं। लैपटॉप के साथ कनेक्ट करने के लिए आपको कोई डोंगल नहीं चाहिए। आप एक केबल लीजिए, उसको इन्वर्टर के बैक साइड में यूएसबी पोर्ट में लगाइए और अपने लैपटॉप में लगाइए और पूरी परफॉर्मेंस आप अपने लैपटॉप में देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर पीछे इसी सिस्टम को हमने वाईफाई के थ्रू कनेक्ट किया हुआ है, तो यहाँ पर सारा ही डेटा हमें देखने को मिल रहा है, जिसमें सेकंड वाला अगर आप कॉलम देखेंगे, बॉक्स देखेंगे, तो वहां पर Warranty मेंशन्ड है 23 आवर्स 32 मिनट्स 36 मंथ्स 29 डेज, और ऊपर जो है वो सेकंड्स चल रहे हैं 23 सेकंड्स 21 सेकंड्स। जैसे जैसे ये सिस्टम चलता रहेगा इसकी जो Warranty है वो वहां पर कम होती रहेगी। तो ये है Digital warranty का नया कॉन्सेप्ट जो su-vastika ने इंट्रोड्यूस करा है, और su-vastika के सारे ही इन्वर्टर्स में ये कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेगा। ब्लूटूथ या वाईफाई किसी भी मीडियम के थ्रू अपने स्मार्टफोन, अपने लैपटॉप के साथ आप अपने इन्वर्टर को कनेक्ट कर सकते हो। I hope आपको Digital warranty का ये कंप्लीट कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपके कुछ डाउट हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछे, हम आपके हर सवाल का जवाब देंगे। Thank you for watching the video. Good bye.